हलो एंड वेलकम दोस्तों कैसे हैं आप लोग मैं हूँ आपका होस्ट दोस्त अमिद भारद्वाज न्यूएस के यूट्यूब चनल पर आपका बहुत-बहुत स्वागत है भाईया भूले तो नहीं होंगे हमें आप हम भी आपको नहीं भूले हैं लगभग 65 दिन के बाद ज हो गए आप ठीक तो हैं आपकी तबियत तो ठीक है आप नए वीडियो क्यों नहीं डाल रहे हैं तो उन सभी शुप चिंतकों को और वीवर्स को मैं बता दूं कि मैं बिल्कूल ठीक ठाक हूं जिंदगी में थोड़ा सा व्यस्त हो गया था जिसकी वजह से की वीडियो बना न हम न शुरू हुआ हूं आज विजय दश्मी है तो एक तो सबसे पहले आप सबी को दशहरा की यानि की विजह देश्मी की बहुत बहुत कामना है आज के दिन मैंने सोचा कि क्यों ना मैं आप सब लोगों के सामने वीडियो बना कर लाओं बहुत ही शुप दिन है आज तो आप सभी लोगों के समक्ष जो है मैं वीडियो प्रस्तुत कर रहा हूँ आज के दिन ऐसा मना जाता है कि अच्छाई की बुराईपर विजय होती है आलड़ी अच्छाई की बुराईपर विजय तो हो चुकी है इंडिया बंगलादेश को जो है 3 मैच इसकी सीटीरीज में 2% से हरा चुका है बट आज के दिन तो दोस्तों क्योंकि विजय दश्मी है तो अलग ही उपहार दिया है इंडियन क्रिकेट टीम ने T20I मैच में ऐसा स्कोर खड़ा किया है जोस्तों ऐसा स्कोर खड़ा किया है कि जिसमें कई सारे रिकॉर्ड बन गए हैं इंडिया ने पहले बैटिंग करते हुए हैधराबाद में मैच था आज 297 रन का स्कोर बना दिया है छे बिकेट के नुकसान पर जो की अभी तक किसी भी टेस्ट प्लेंग नेशन का जो हाइस स्कोर रहा है इससे पहले का जो हाइस स्कोर था वो शायद 261 था वो भी इंडिया नहीं बनाया था श्रिलंका के खिलाफ हाँ नॉन टेस्टेंग का नेशन का जो रिकॉर्ड है वो अभी तक इंटरेक्ट है नेपाल ने मेरे ख्यासे मंगोलिया खिलाफ बनाया था 313 पर दोस्तों आज का मैच देखके अल्टीमेट मजा आ गया है यह होता है टी ट्वेंट पोता होता है दादा वो वाला दादा नहीं जो दादागिरी करता है हालांकि हमने इस मैच में दादागिरी भी दिखाई है अपनी लेकिन वो दादा जिसको की पता है कि गेम में कहां से कब और कैसे क्विस्टन टर्स लाने है कितने बुरे तरीके से सामने वाले को तोड़ तो कि इंडिया की टीम से मैं आपको कुछ record बताता चलूं जो की टीम इंडिया ने आज बनाये हैं बहुत ही लीदेद रिकॉर्ड मेंद दोस्तों आप बिलीब नहीं कर पाएंगे कि यह टीम इंडिया ने यह सारी record बनाए हैं सबसे पहले ठ्षकतों का record बना और जो रिकॉर्ड बने है दोस्तों वो है बेस्ट पॉवर प्ले का स्कोर 6 औरों में 82 रन एक विकेट देकर दूसरा है दोस्तों फास्टेस्ट टीम हंड्रेड सिरफ 43 बॉल्स में यानि की 7.1 आवर्स में टीम इंडिया ने अपना शतक पूरा कर लिया था उसके बाद 10 औरो में बेस्ट कोर बना है 152 रन्स फॉर लॉस ऑफ वन विकेट दस अवरों में दोस्तों 152 रन अच्छा दब दस आवरों में 152 बने थे ना तब मुझे ऐसा लग रहा था कि भाईया इंडिया आज 300 रन के टार्गेट पर भी पहुंच सकती है और अगर आखरी और में वह दो लॉंग ऑफ पे कैच पकड़ी गई वह अच्छी कैश थी हालंगी बिल्कुल बाउंडर के बिल्कुल पास पकड़ी गई अगर वह चक्का हो जाता तो 300 का रन भी आज पार था इंडिया 300 का रिकॉर्ड भी तोड़ देती बट नवर्दलेस 297 का स्कोर मारा है इंडिया ने अच्छा इसके बाद जो दोस्तों रिकॉर्ड है वो है फास्टेस तीम हंड्रेड का कितने मात्र 84 बॉल्म है अब आप यह देखिए कि फास्टेस 143 बॉल्स और फास्टेस 284 बॉल्स मतलब नेक्स जो हंड्रेड आए उस पहले हंड्रेड के बाद वो सिरफ 41 बॉल्स में पहले 143 बॉल्स में 241 बॉल्स में उसके बाद दोस्तों सबसे बड़ा टीम टोटल मना दिया है टीम इंडिया ने 297 फॉर 6 विकेट एक इनिंग में सबसे जादा छक्के जैसा कि मैंने आपको बताया 22 चक्के और एक इनिंग में सबसे जादा बाउंडरी का भी प्रूड बना दिया है यानि की टॉटल 470 मारी है टीम इंडिया ने जोकि अपने आप में वर्ट रिकॉर्ड है T20i में इससे जाधा जो है वो boundaries किसी भी टीम में एक T20i में नहीं मारी हैं एक जो दोस्तों आज record बन सकता है वो जो मुझे लगता है वो शायद हो सकता है कि सबसे जाधा रनों से हार का टेस्ट प्लेंग नेशन की बात कर रहा हूं दोस्तों मैं सबसे जाधा रनों की हार का record जो है वो इंडिया वर्सेज न्यूजिलैंड का है 162 रन का हालां कि शिलंका का भी है बट शिलंका ने जहां तक मुझे याद आ रहा है शायद नेपाल या मंगोलिया को ह इंडिया मैं 273 रन से हारी थी नेपाल से बट अगर टेस्ट में नेशन की बात करूं मैं तो श्रेलंका का record है 172 रन का उन्होंने Kenya को हराया था 172 रन का दोस्तों मुझे लगता नहीं कि 125 रन 26 रन को मुझे रखता है 125 रन बनाए ही जाएगी बट यू कि शायद ऐसा हो सकता कि 125 रन ना बना पाए तो टीम इंडिया रिकॉर्ड बना ले इंडिया ने जो है 168 रन से न्यूजी रेंड को हराया हुआ है यह भी दोस्तों मेरे को लग रहा है रिकॉर्ड तोड़ा मुश्किल होगा लेकिन हाँ अगर आप कोशिश करें यानि कि 139 रन से पहले अगर है वैसे तो पहली ही बॉल पर जो है वो यादव जी ने अपने विकेट ले ली थी चोटी बॉल डाली थी वो डिफेंड करते हुए आउट हो गए उनके जो ओपनिंग बैट्समन है तो दो विक्टें गिर चुकी है दोस्तों 3.1 आवर में 36 रन है उमीद है कि 128 रन तक तक जो है इनको रोग की लेंगे बहुत ही शांदर मैच रहा दोस्तों आज का दिल खुश हो गया लाजवाब हो गया दिल मुझे उमीद है मेरी ऐसी आशा है कि आप सब लोग शायद ये मैच नहीं देख पाए होंगे क्योंकि आप लोग दशारा मनाने में व्यस्त होंगे पिसी जो है आपको थोड़ा सा इसका जो है हिस्ट्रीस बताता चलूँ जो हाइलाइक्त शेम्संक ने भईया आज ङो है पहली 1 ला सेंट्री मारी है इंडिया की तरफ से अपनी उनकी जो है वो पहली सेंट्री मारी है इंडिया के लिए 111 अम मारें उन्होंने 45 9 देखे उ बहुत ही बहतरीन खेलिया संजु शामसंग एक आवर में उन्होंने जो है 30 ठोके लगातार पांच छक्के जो है उन्होंने ठोके थे बॉलर थे राशिद हुसाइन राशिद हुसाइन को उन्होंने पहली ऑल डॉट बॉल गई थी उसके बाद लगातार अगली पांच बॉलों पर नने पांच छक्के ठोके थे वह 62 रूंस पे थे और उसके बाद पांच ठोके के बाद वह सीधा के सीधा जो है वह 92 रूंस पह आ गये थे बहुत ही बहतरीन ब सब्सक्राइब दोस्तों आए थे उसके बाद साथ देने के संजी सेमसंग का उन्होंने भी बहुत वहतरीन पारी के लिए 35 बॉलों में 75 रन उन्होंने मारे और इंडिया को तीम इंडिया को जाधा रन बनाने के चक्कर में वह भी आक्री में आउट हो गए उन्होंने भी दो दोस्तों उसके बाद आए उन्होंने 18 बॉलों में 47 रंग मारे चार चौके चार चक्के रिंकु सिंग चार बॉलों में आठ रन एक चक्का नितीश कुमार रेडी जैसे कि मैं आपको पहले ही बताया था कि हार्दिक पांडिया और नितीश कुमार रेडी जो याल बिलकुल लास्ट आवर में आउट हो गए थे दो बॉलों पर लगातार जो है दो विक्ते मिली थी तंजीम एहमद थे वह लास्ट आवर कर रहे थे उनको शायद सेकेंड और थर्ड बॉल थी उस पे पहले हार्दिक पांड आउट हुए चक्का मारना ही चक्कर में बना टीम इडिया और रिंकू सिंग ने आखरी बॉल पर जो उनका सिगनेचर शॉट है चक्का मार के टीम इडिया को जो है 297 के स्कोर पर पहुंचा दिया पर दिल खुश हो गया दोस्तों आज का मैच देखके जरूर आप लोग हाइलेट में मैच देखिएगा अल्टीमेट मैच हुआ दोस्तों पहले के दो मैच भी बहुत अच्छे हुए थे यह टीम जो है ना दोस्तों यह गौतम घंभीर की टीम लग रही है यह टीम इंडिया नहीं है यह गौतम घंभीर की टीम है बिलकुल पियरलेस टीम है सामने वाले को आगर आपका दिन है आप बिलकुल नेस्ता नाबूत कर दो वो खड़े होने के लायक ना रहे बिलकुल किलर इंस्टिंक्ट जो होती है ना वो दिखा रही है यह टीम कि हम आपको अगर बैटिंग कर रहे हैं तो बैटिंग से आपको मैच से आउट कर देंगे अगर हम बॉलिंग कर रहे हैं तो बॉलिंग से मैच को आउट कर देंगे हम आपको जो है मतलब मैच में टिकने ही नहीं देंगे आप जैसे कहते हैं कि you just give us a slight hint through the door और हम उस दर्वाजे को तोड़ कर जो है वो अंदर घुस जाएंगे आप बस हमें थोड़ी सी जगा दे दीजिए दर्वाजे में पैर रखने की जगा दे दीजिए हम दर्वाजा तोड़ के अंदर घुस जाएंगे नेस्ता नाबूद कर देंगे आपको ये टीम इंडिया है ये नया भारत है घर में घुसकर मारता है अभी तो खेर घर में बुलाकर मार रहा है तो जोक सपाट दोस्तों बट बहतरीन टीम है दोस्तों यही चाहिए जो एक व बहुत ही खतरनाक तीम हो गई हालांकि अभी आपको ऐसा लग रहा हो कि भागलादेश रहा पीट लिया तो क्या हो गया भागलादेश को बहुत अच्छी टीम है वह आई थिंक अभी जो पीछे सीरीज होई थी न्यूजीलैंड को न्यूजीलैंड में हराके आ रही है वो तो छोटी टीम मत समझीएगा दोस्तों बांगलादेश को बहुत अच्छी टीम है बड़ टीम इंडिया का इस वकात वह काल इतना है कि वह कोई भी टीम उनके सामने आजए अभी न्यूजीलैंड भी आ रही है थोड़े दिनों में टेस्ट मैच को सीरीज शुरू होने वा अच्छा दोस्तों एक और मैं आपको मैच की जो है बात करता चलू आप लोगों ने शायद मिस किया होगा इंग्लेंड और पाकिस्तान के बीच में मैच हुआ था दोस्तों जहां पे की टेस्ट मैच था पाकिस्तान ने जो है साड़े पांसों करीब पांसोचपन रन बनाये थे अपनी पहली इनिंग में देट्सों के करीब उन्होंने ऑवर खेले थे वह वह पांसों साड़े पांसों रन बनाने के लिए इंग्लेंड ने अपनी बेजबॉल क्रिकेट से आइधिंक 823 रन मारे अपनी पहली इनिंग में उन्हें भी डेट्सों अबर में 823 रन मारे और तकरीबन 270 के करीब कि उन्होंने जो है वो पार्टनर्शिप पार्टनर्शिप कहा रहा हूं लीड दी थी पाकिस्तान को इनि 823 रन ठोके दोस्तों 1.500 अवर पाकिस्तान ने खेला 1.500 अपने बेजबॉल स्टाइल में इंग्लेंड ने खेला 272 रन के आसपास की लीड दी थी और 240 के आसपास 30 के आसपास जो है उन्होंने पाकिस्तान को आउट कर दिया मुल्तान की बिल्कुल पाटा पिछ दोस्तों लगभख 15.500 रन बने अपने पांच दिन के पूरे मैच में लेकिन इंग्लेंड ने दिखा दिया पाकिसान को उनकी आउकाथ बिल्कुल घटिया स्टर की पिछ थी बिल्कुल बैटिंग पिछ थी लेकिन बेस्बॉल उन्होंने दिखा दिया कि भाया हम किसी भी लेवल से किसी भी तरीके से जीत सकते हैं हम इतनी तेजी से स्कोर करते हैं कि आपको खड़े रहने का समखलने का मौका नहीं मिलता है तो वो भी दोस्तों एक बहतरीन उधारन था कि कैसे आप किसी भी situation से इतना डाउन होने के ने भीक ह main यृृट मनें पाकिस्तान की के बेश्टी होती है तो देखने का और अलग ही मज़ा आता है वह लिए लग रहा है कि PLB करे गई है कि मुछे इतना मज़ा प bonO देखने का कि मैंने इंतजार ही नहीं कि भीए वह पहले भीतिंग को उसके पार बदा दूर बनाऊ सब्सक्राइब दोस्तों इतना ही वीडियो काफी लंबा हो गया है 15 मिनट का हो गया है आप लोगों को भी शायद देखने में अगर ज्यादा बोलता रहूंगा तो मज़ा नहीं आएगा वैसे काफी दिनों के बाद आ तो यार लंबा वीडियो बनाना थोड़ा मुश्किल होता है अभी के लिए दोस्तों अपनी वाणी को विश्राम देता हूं जल्दी आप लोगों के सामने फिर से आउंगा जल्दी आप लोगों से कोशिश करूँगा कि जल जल्दी वीडियो बना के आपको मिलता रहूं और आप सभी की शुप कामनाओं के लिए दोस्तों थे सारा धन्यवाद एक बार फिर से दोस्तों आप सबी को दशारा की यानि विजय दश्मी की धेरों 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 शुप कामना एंग दोस्तों